रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। स्टूडेंट आज हम exercise 6.1 का Question 3 and 4 सॉल्व करेंगे। इंशाअल्लाह ताला हम इसके सभी पार्ट सॉल्व करेंगे। तो जी क्वेश्चन नंबर 3 है हमारे पास, find the value of x square plus one upon x square and x four plus one upon x four when part, इसका पार्ट 1 है हमारे पास x plus one upon x is equal to five, यानी कि ये वैल्यू दी गई है। हमने x square plus one upon x square find करना है, x four plus one upon x four find करना है, ठीक है जी। तो हमने क्या करना है, पहले ये जो हमारी वैल्यू है इसके दोनों तरफ हमने स्क्वायर लगा लेना है, ठीक है। फिर इसके ऊपर फार्मूला पुट करना है। देखिए अभी हम कैसे करते हैं। तो हमारे पास क्वेश्चन नंबर 3 का पार्ट 1 है, x plus one upon x is equal to five. हमने क्या करना है, x square plus one upon x square की वैल्यू फाइंड करनी है जो हमें सवाल में दिया गया है, ठीक है। तो हमने क्या करना है, दोनों तरफ हमने स्क्वायर लगा लेना है, ठीक है, स्क्वायर ऑन बोथ साइड। तो क्या करना है, ये जो वैल्यू हमारे पास x plus one upon x, इस पे भी स्क्वायर लगा लेना है, और जो 5 है हमारे पास इस पे भी हमने स्क्वायर लगा लेना है, ठीक है। अच्छा, तो अब हम जो फार्मूला यूज़ करेंगे वो है हमारे पास, जैसे ये है ना x plus one upon x के साथ होल स्क्वायर है, इसके साथ जो हमारा फार्मूला यूज़ होगा वो होगा ए प्लस बी के साथ होल स्क्वायर होगा, जो कि बराबर है a square plus two a b plus b square, ठीक है। ये फार्मूला हम यूज़ करेंगे। तो जी अब हमने, हमारे पास समझो ये वैल्यू है, ये ए के बराबर है और ये है बी के बराबर, ठीक है। ये x जो है वो ए की वैल्यू है, वन अपॉन एक्स है वो बी की वैल्यू है, ठीक है। तो अब हमने इनके अंदर वैल्यूज़ को पुट करना है। ए है तो इट मीन्स हमारे पास x है, हमने x लिखा, ए के साथ स्क्वायर है हमने ये लिखा, प्लस टू लिखा, ए की वैल्यू हमारे पास x है, बी की वैल्यू हमारे पास वन अपॉन एक्स है, ठीक है जी। प्लस लिखा, ये बी स्क्वायर है तो इसकी जगह पे हमने वन बी की वैल्यू लिखनी है, वन अपॉन एक्स, उसके साथ स्क्वायर लगा देना है, ठीक है जी। और साथ में हमने ये भी करना है जो इज़ इक्वल टू फाइव है तो फाइव फाइव तक कितने होते हैं, फाइव को फाइव टाइम मल्टीप्लाई करना है तो ट्वेंटी फाइव आएगा, ठीक है। अब हमने क्या करना है, ये जो x और ये x आपस में कैंसिल आउट हो गया, हमारे पास टू बच गया, ठीक है। एक्स स्क्वायर लिखा, प्लस टू लिखा और प्लस लिखा वन अपॉन एक्स स्क्वायर हो गया, इज़ इक्वल टू ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब यहाँ पे जो हमें चाहिए x square plus one upon x square की वैल्यू, ठीक है। तो हमने लिख लेना है एक्स स्क्वायर प्लस ये वाला वन अपॉन एक्स स्क्वायर, तो ये जो प्लस में टू है ये बराबर की दूसरी तरफ ले जाएंगे तो जो प्लस का साइन है वो माइनस में तब्दील हो जाएगा। ट्वेंटी फाइव माइनस टू क्या आ गया हमारे पास आंसर ट्वेंटी थ्री, ठीक है। ये है इसका पहला जवाब। अब दूसरा जवाब हमने फाइंड करने के लिए क्या करना है, हमारे पास जो आपने सवाल पढ़ा था बुक में, हमने पहले x square one upon x square की वैल्यू फाइंड करनी थी, जो अभी हमने कर ली है। फिर इसके बाद हमने x four one upon x four की वैल्यू फाइंड करनी थी, वो हमने कैसे करनी है, again squaring on both side करना है, ठीक है। तो अब जो हमारे पास आंसर आया था x square plus one upon x square is equal to twenty three, इसके साथ हमने again squaring on both side करना है, ठीक है। ये जो वैल्यू है x square plus one upon x square, इसके साथ स्क्वायर लगा दिया। अब ट्वेंटी थ्री है, इसके साथ भी हमने स्क्वायर लगा दिया, ठीक है। अब हमने इसके इसको, इसको ये जो वैल्यू हमारे पास ए है और ये बी है, हमने इसका फार्मूला पुट किया, ठीक है। सेम यही फार्मूला होगा हमारे पास, A plus B whole square is equal to A square plus two A B plus B square, ठीक है जी। तो अब हमने क्या करना है, इनकी वैल्यूज़ को पुट करना है। ये हमारे पास ए की वैल्यू है, ये हमारे पास बी की वैल्यू है, ठीक है। ए की वैल्यू हमारे पास एक्स स्क्वायर है, हमने एक्स स्क्वायर लिखा, फिर इसके साथ स्क्वायर लगा दिया, प्लस लिखा, टू लिखा। ए की वैल्यू हमारे पास एक्स स्क्वायर है, बी की वैल्यू हमारे पास है वन अपॉन एक्स स्क्वायर, ठीक है, प्लस बी की value one upon x square है, वो लिखी, हमारे पास बी के साथ स्क्वायर है, हमने स्क्वायर लगा दिया, ठीक है जी। अब हमने क्या करना है, इनको इसकी वैल्यू को सॉल्व करना है, यानी कि स्क्वायर के साथ इसको मल्टीप्लाई करना है। एक्स स्क्वायर टू और टू कितने और two two is the four, x four plus two x square one upon x square plus one upon x two two is the four, ये वैल्यू आ गई हमारे पास। और इज़ इक्वल टू हमारे पास है ट्वेंटी थ्री। जब हमने ट्वेंटी थ्री को मल्टीप्लाई किया ट्वेंटी थ्री से, तो हमारे पास आंसर आया है फाइव हंड्रेड ट्वेंटी नाइन, ठीक है। यहाँ पे भी हमने वही लिख देना है, फाइव हंड्रेड ट्वेंटी नाइन लिख देना है। तो अब हमारे पास क्या है, एक्स स्क्वायर ये है और ये है, ये दोनों आपस में कैंसिल आउट हो गए। हमारे पास बच गया टू बच गया, एक्स, एक्स फोर बच गया, plus two plus one upon x four is equal to five hundred twenty nine. अब हमारे पास ये प्लस का टू है, हम दूसरी तरफ ले जाएंगे। हमने किसकी वैल्यू फाइंड करनी है, x plus x four plus one upon x four की वैल्यू फाइंड करनी है, जो कि हमें सवाल में दी गई है, ठीक है। सबसे पहले तो क्या है, अब हमारे पास ये हमने वैल्यू लिखी, हमने जो प्लस का टू था दूसरी तरफ चला गया, माइनस में तब्दील हो गया, ठीक है। हमारे पास जो x four plus one upon x four की वैल्यू आई है फाइव हंड्रेड ट्वेंटी सेवन, ठीक है जी। ये हमारा आंसर है।
ठीक है, अब इसी तरीके से इसका पार्ट टू भी सॉल्व करते हैं। तो Question 3 का पार्ट टू है हमारे पास x plus one upon x is equal to minus four. हमने क्या करना है, x square plus one upon x square की सबसे पहले वैल्यू फाइंड करनी है। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड करना होगा, यानी कि दोनों तरफ की जो वैल्यू हमें दी गई है इसके साथ हमने स्क्वायर लगाना होगा। ठीक है, x plus one upon x इसके साथ भी स्क्वायर लगा दिया। अब ये जो माइनस फोर है इसके साथ भी हमने स्क्वायर लगा दिया। ठीक है, अब हमने क्या करना है, फार्मूला पुट करना है। हमारे पास a plus b whole square जो कि बराबर होता है, फार्मूला है हमारे पास a plus b whole square is equal to a square plus two a b plus b square. ठीक है जी, ये हमने फार्मूला यूज़ करना है। तो जो हमारे पास इस तरफ की वैल्यू है, हमने ये इस साइड का जो फार्मूला है इसमें वैल्यूज़ को पुट करना है। ए स्क्वायर है, ए की वैल्यू हमारे पास ये है और ये हमारे पास बी की वैल्यू है। ठीक है, तो हमने क्या करना है, ए की जगह पे हमने लिखना है एक्स, ए की वैल्यू हमारे पास एक्स है और टू लिखा, एक्स लिखा, बी की वैल्यू हमारे पास वन अपॉन एक्स है वो लिखी, बी की वैल्यू वन अपॉन एक्स लिखी, उसके साथ होल स्क्वायर। ठीक है जी, अब हमने क्या करना है, इसको पहले सॉल्व करना है। X square plus two x one upon x plus one upon x square is equal to हमारे पास फोर था तो फोर फोर था सिक्सटीन है और माइनस इंटू माइनस क्या होता है, वो प्लस होता है। ठीक है, माइनस इंटू माइनस को जब आपस में मल्टीप्लाई किया तो प्लस आ गया और फोर फोर तो मल्टीप्लाई किया है तो हमारे पास सिक्सटीन आ गया। ठीक है, यहाँ पे भी हमने सिक्सटीन लिख, प्लस लिखें या ना लिखें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब हमने क्या करना है, इस कोई कैंसिल आउट हो रही हो वैल्यू तो उसको आपस में हमने कैंसिल आउट करना है। ये एक्स और ये एक्स आपस में कैंसिल आउट हो गया, हमारे पास टू बच गया। ठीक है, x square plus two plus one upon x square is equal to sixteen. ठीक है, अब हमने ये इस टू को दूसरी तरफ ले जाना है, हमारे पास वैल्यू आ जाएगी x square one upon x square की वैल्यू आ जाएगी। ठीक है, तो क्या आ गया हमारे पास आंसर फोर्टीन आ गया। ठीक है, ये इसका पहला जवाब है। किसकी वैल्यू है ये, x square plus one upon x square की वैल्यू है। अब हमने क्या करना है, x four one upon x four की वैल्यू फाइंड करनी है जो कि हमें सवाल में दिया गया था। तो हमने again squaring on both side करना है, again squaring on both side. ठीक है, तो क्या करना है, किसको हमने स्क्वायर लगाना है, ये जो हमारे पास वैल्यू है, ये आंसर की वैल्यू है हमारे पास x square plus one upon x square, इसको हमने स्क्वायर लगाना है और हमारे पास फोर्टीन है, इसके साथ हमने स्क्वायर लगाना है। तो जी अब हमने सेम टू सेम वही फार्मूला यूज़ करना है जो कि यहाँ पे किया था, ए प्लस बी के साथ whole square is equal to a square plus two a b plus b square. ठीक है, ये हमारे पास फार्मूला है।
अब हमने क्या करना है, इनकी वैल्यूज़ को पुट करना है। ये हमारे पास ए की वैल्यू है, ये हमारे पास बी की वैल्यू है, ठीक है। ए की वैल्यू हमारे पास एक्स स्क्वायर है, प्लस टू लिखा, और ए की वैल्यू एक्स स्क्वायर, बी की value one upon x square plus B की वैल्यू हमारे पास वन अपॉन एक्स स्क्वायर, ठीक है जी। इसके साथ स्क्वायर लगा दिया। तो हमने क्या करना है, ये स्क्वायर और ये इस स्क्वायर को मल्टीप्लाई करना है। Two two the four plus two x square one upon x square plus one upon x four, ठीक है। ये दोनों आपस में कैंसिल आउट हो गए, x four plus two one upon x four, ठीक है। तो क्या करना है, ये टू जो है पहले हमने साथ साथ इसकी वैल्यू लिखनी है। फोर्टीन को हमने फोर्टीन से मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास आंसर आया वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स। यहाँ पे भी लिख दिया वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स, यहाँ पे भी लिख दिया वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स, ठीक है। अब हमने क्या करना है, x four plus one upon x four is equal to one hundred ninety six, ये प्लस का टू है, दूसरी तरफ चला जाएगा, माइनस में तब्दील हो जाएगा, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा वन हंड्रेड नाइन्टी फोर, ठीक है जी। ये है हमारा दूसरा जवाब, किसकी value x four plus one upon x four की वैल्यू, ठीक है जी। इसी तरीके से अब हम इसका पार्ट थ्री सॉल्व करेंगे। तो जी इसका पार्ट थ्री है हमारे पास x plus one upon x is equal to seven, इसके साथ हमने स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड करना है, ठीक है जी। तो अब हमने कौन सा फार्मूला पुट करना है जो पहले किया था, a plus b whole square is equal to a square plus two a b plus b square, ठीक है जी। अब हमने इसकी वैल्यूज़ को पुट करना है, मैंने अभी आपको समझाया था कैसे वैल्यू पुट करनी है। ये हमारे पास ए की वैल्यू है, ये हमारे पास बी की वैल्यू है, ठीक है जी। ए की जगह पे हमने ए की वैल्यू को पुट करना है, प्लस टू ए की वैल्यू है हमारे पास एक्स प्लस बी की value one upon x plus one upon x square, ठीक है जी। अब हमने क्या करना है, इसको मल्टीप्लाई करना है, एक्स स्क्वायर हो गया, two x one upon x हो गया, plus one upon x square हो गया, ठीक है। अब ये एक्स एक्स आपस में कैंसिल आउट हो गया, हमारे पास क्या बचा, वन अपॉन एक्स स्क्वायर। हमने क्या करना है, ये सेवन है, इसको भी मल्टीप्लाई किया है स्क्वायर के साथ, तो सेवन सेवन द फोर्टी नाइन, ठीक है। यहाँ पे भी लिख लिया फोर्टी नाइन, यहाँ पे भी लिख लिया फोर्टी नाइन। अब हमारे पास एक्स स्क्वायर की वैल्यू आ जाएगी plus one upon x square is equal to forty nine plus two है, इधर चला गया माइनस का हो गया माइनस टू, तो हमारे पास क्या बच गया है, क्या बच गया हमारे पास फोर्टी सेवन, ठीक है।
ये हमारा पहला आंसर है। किसकी value x square plus one upon x square की वैल्यू है। अब हमने क्या करना है, हमने जो again squaring on both side करना है, फिर से सेम इसी मेथड से करना है, ठीक है। मैं आप कर लेती हूँ ताकि आपका टाइम बच जाए। हमारे पास जो आंसर आया था हमने इसके साथ स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड कर लिया है। अब हमने फार्मूला लगाया है, फार्मूले के अंदर हमने वैल्यू को पुट करना है। ए स्क्वायर है तो हमारे ए स्क्वायर की वैल्यू हमारे पास एक्स स्क्वायर है plus two x square one upon x square, ये बी की वैल्यू है, plus one upon x square, ये हमारे पास बी की वैल्यू है, ठीक है। हमने वैल्यूज़ को पुट किया। अब हमने इसको मल्टीप्लाई करना है, two two the four plus two x square one upon x square plus two two the four one upon x four, ठीक है। फिर हमने क्या करना है, एक्स फोर, ये जो दोनों हैं आपस में कैंसिल आउट हो गए, हमारे पास बच गया plus two plus one upon x four, और इसके बराबर की दूसरी तरफ क्या है था हमारे पास फोर्टी सेवन था, तो हमने फोर्टी सेवन को फोर्टी सेवन टाइम्स मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास आंसर आया डबल टू ज़ीरो नाइन। यहाँ पे भी हमने लिख लिया डबल टू ज़ीरो नाइन, यहाँ पे भी हमने लिख लिया डबल टू ज़ीरो नाइन। अब हमने क्या करना है, x four plus one upon x four की वैल्यू हमारे पास मिली है डबल टू ज़ीरो नाइन के साथ ये जो प्लस का टू था दूसरी तरफ चला गया, माइनस में तब्दील हो गया, तो हमारे पास क्या आंसर आया है डबल टू ज़ीरो सेवन, ठीक है जी। ये हमारा दूसरा जवाब है। इसके साथ ये Question 3 सॉल्व हुआ। अब हम बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 4 की जानिब। तो स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 4 है हमारे पास, find the value of x square plus one upon x square and x four plus one upon x four when. ये भी उसी तरीके से हमने पहले स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड करना है, फिर again squaring on both side करना है, ठीक है जी। हमारे पास वैल्यू है x minus one upon x is equal to three, ठीक है जी। अब हमने माइनस का फार्मूला यूज़ करना होगा, वैल्यूज़ हमारे पास थोड़ी सी चेंज है लेकिन मेथड बिल्कुल सेम है, ठीक है जी। सॉल्व करके देखते हैं कैसे होगा सॉल्व। हमने सवाल के साथ स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड करना है, ठीक है जी। X minus one upon x लिखा, उसके साथ स्क्वायर लगाया, इज इक्वल टू थ्री लिखा, उसके साथ स्क्वायर लगाया। अब हमने जो फार्मूला यूज़ करना है a minus b whole square, ठीक है, जो कि बराबर है a square minus two a b plus b square, ठीक है। ये हमने फार्मूला यूज़ करना है। तो अब हमने क्या करना है, इस फार्मूले में हमने इस वैल्यू को पुट करना है। ये हमारे पास ए की वैल्यू है, ये बी की वैल्यू है, ठीक है जी। तो ए की वैल्यू हमारे पास एक्स है, एक्स लिखा, स्क्वायर लगा दिया, माइनस टू लिखा, ए की वैल्यू लिखी, बी की वैल्यू लिखी, प्लस और बी की वैल्यू हमारे पास वन अपॉन एक्स है, उसके साथ हमने स्क्वायर लगा दिया, ठीक है जी। फिर हमने क्या करना है, ये जो थ्री है थ्री को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई किया तो नाइन आ गया, ठीक है। अब हमने क्या करना है, एक्स स्क्वायर लिखा minus two x one upon x plus one upon x square is equal to nine, ठीक है। अब हमने ये ये जो एक्स है ये आपस में कैंसिल आउट हो रहा है, इसको कैंसिल कर देना है। एक्स स्क्वायर बच गया हमारे पास, माइनस टू बच गया, plus one upon x square बच गया इज इक्वल टू नाइन। अब हमने क्या करना है, x square plus one upon x square की वैल्यू को फाइंड करना है। कैसे, ये नाइन है हमारे पास बराबर की दूसरी तरफ और ये जो माइनस टू है दूसरी तरफ जाके प्लस का टू बन जाएगा। हमारे पास कितना आंसर आ गया, अलेवन आ गया। पहला जवाब है हमारे पास अलेवन, ठीक है। अब हमने दूसरा जवाब कैसे फाइंड करना है, ये जो पहला जवाब है इसके साथ हमने स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड करना है, ठीक है। तो हमारे पास ये जो वैल्यू है x square plus one upon x square ये लिखी, इसके साथ स्क्वायर लगा दिया, इज इक्वल टू अलेवन लिखा, उसके साथ स्क्वायर लगा दिया, ठीक है। अब हमने अपना फार्मूला पुट करना है, a plus b whole square is equal to a square plus two a b plus b square, ठीक है। हमने अब इसकी वैल्यूज़ को पुट करना है, तो हमारे पास क्या है, ए स्क्वायर, ए की वैल्यू हमारे पास ये है, बी की वैल्यू ये है, ठीक है। ए की जगह हमने एक्स स्क्वायर लिख दिया plus two x square, b की वैल्यू हमारे पास वन अपॉन एक्स स्क्वायर है, plus one upon x square लिखा, बी की जगह पे हमने इसको स्क्वायर लगा दिया। बराबर क्या था हमारे पास, अलेवन था, तो अलेवन को अलेवन से मल्टीप्लाई करेंगे वन हंड्रेड ट्वेंटी वन आ जाएगा, ठीक है। तो जी हमने क्या करना है, इसकी वैल्यूज़ को लिखना है, एक्स फोर हो गया plus two x square one upon x square plus one upon x four बन गया, two two the four is equal to one hundred twenty one है। तो क्या करना है, हमारे पास हमने इन दोनों को कैंसिल आउट कर दिया, हमारे पास x four plus two plus one upon x four है is equal to one hundred twenty one है। तो हमने क्या करना है, एक्स फोर की वैल्यू को फाइंड करना है, वन अपॉन एक्स फोर की वैल्यू को। तो क्या करना है, वन हंड्रेड ट्वेंटी वन है, ये प्लस का टू है, उधर जाके माइनस का हो गया, ठीक है। तो हमारे पास क्या आंसर आया, वन हंड्रेड नाइनटीन, ये हमारा दूसरा जवाब है, ठीक है। बाकी पार्ट भी इसी तरीके से सॉल्व होंगे। तो अगर सॉल्व नहीं करते तो स्टूडेंट रिक्वेस्ट करते कि मैम ये भी सवाल सॉल्व करें, ये भी सॉल्व करें, हालांकि हैं ये सारे एक ही मेथड से हैं, ठीक है, फिर भी सॉल्व कर देते हैं ताकि किसी स्टूडेंट को कोई परेशानी ना हो।
तो Question 4 का पार्ट 2 हमने लिख लिया है, सारा मैंने सॉल्व कर दिया है। वीडियो बहुत लंबी हो रही थी इसलिए मैं आपको जल्दी जल्दी एक्सप्लेन कर देती हूँ। उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा हमने किस तरीके से पहले सॉल्व किए हैं, ये भी उसी तरीके से होगा। ठीक है, हमारे पास जो इसका पार्ट 2 है वो x minus one upon x is equal to zero point two है। ठीक है, इसको हमने स्क्वायरिंग बोथ साइड करना है क्योंकि हमने x square, अ, plus one upon x square की वैल्यू फाइंड करनी है, सवाल में हमें दी गई है। तो हमने क्या करना है, दोनों के साथ स्क्वायर लगाया, फिर स्क्वायर लगाने के बाद a minus b whole square जो कि बराबर होता है square minus two a b plus b square के, ये हमने फार्मूला पुट किया और हमने फार्मूले के अंदर वैल्यूज़ को पुट किया। फिर हमने क्या करना है, इसके साथ मल्टीप्लाई किया, एक्स स्क्वायर आ गया। फिर हमने क्या किया है, ये एक्स और ये एक्स आपस में कैंसिल आउट हो गए, जो कि हमारे पास वैल्यू बच गई माइनस टू, और माइनस टू को हम बराबर की दूसरी तरफ ले गए तो हमारे पास आ गया प्लस टू। हमने ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर में क्या किया, प्लस को टू प्लस टू किया तो हमारे पास टू पॉइंट ज़ीरो फोर आ गया। ये हमारे पास x square plus one upon x square की वैल्यू। अब हमने क्या करना है, अगेन स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड करना है, क्यों, क्योंकि हमें x four plus one upon x four की वैल्यू चाहिए। फिर हमने क्या किया है, दोबारा स्क्वायर लगाया है, दोबारा फार्मूला यूज़ किया है, फार्मूले की जगह पे हमने वैल्यूज़ को पुट किया है। हमारे पास जो बराबर की दूसरी तरफ था टू पॉइंट ज़ीरो फोर था, हमने उसको टू पॉइंट ज़ीरो फोर से ही मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास आंसर आया four point one six one six. ये हमने यहाँ लिख दिया और बाद में ये जो प्लस का टू था बराबर की दूसरी तरफ ले गए तो हमने माइनस कर दिया, तो जी हमारे पास ये आंसर आ गया। ठीक है, आप आपको समझ आ गया होगा किस तरीके से हमने सॉल्व किया है, बहुत आसान एक्सरसाइज है ये। तो जी अब हम इसका पार्ट 3 भी ऐसे ही लिख लेते हैं जल्दी से, वीडियो बहुत लंबी हो रही है। तो जी इसका पार्ट फोर, अ, Question 4 का पार्ट 3 हमारे पास x minus one upon x is equal to minus six. हमने क्या करना है, इसको स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड करना है। तो जी ये जो सवाल है इसके साथ हमने स्क्वायर लगा लिया। अब हमने एक फार्मूला लिख लिया अपना। अब हमने फार्मूले की वैल्यू पुट करनी है, हमारे पास ए की वैल्यू है, ये हमारे पास बी की वैल्यू है। ए की वैल्यू हमारे पास एक्स है तो हमने ए स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर कर दिया, माइनस टू ए है तो ए की जगह पे हमने एक्स लिख दिया, बी की जगह पे वन अपॉन एक्स लिख दिया, बी स्क्वायर की जगह पे वन अपॉन एक्स स्क्वायर कर दिया। ठीक है, अब हमने इसको सॉल्व करना है, x square minus two x one upon x plus one upon x square. तो साथ के साथ हमने ये भी करना है जो बराबर की दूसरी तरफ है माइनस सिक्स, तो माइनस इंटू माइनस प्लस हो गया, सिक्स इंटू सिक्स कितने हो गए थर्टी सिक्स। ठीक है, थर्टी सिक्स है। अब हमने क्या करना है, ये एक्स और वन अपॉन एक्स आपस में कैंसिल आउट हो गए, हमारे पास क्या बच गया, x square minus two plus one upon x square बच गया इज इक्वल टू थर्टी सिक्स बच गया। अब हमने क्या करना है, x square plus one upon x की वैल्यू फाइंड करनी थी, तो हमने क्या करना है, थर्टी सिक्स लिखा, या माइनस टू है दूसरी तरफ ले गए प्लस टू हो गया, हमारे पास क्या आ गया आंसर थर्टी एट। ठीक है, तो ये क्या है, इसका पहला जवाब है। दूसरा जवाब क्या कैसे आएगा, हमने again squaring on both side करना है।
बोथ साइड, ठीक है। किसको करना है, ये जो हमने आंसर निकाला है हमारे पास x square plus one upon x square लिखा, इसको स्क्वायर लगा दिया, और ये जो थर्टी एट है हमारे पास इसको हमने स्क्वायर लगा दिया, ठीक है। अब हमने क्या करना है, बाय यूजिंग फार्मूला, हमने कौन सा फार्मूला यूज़ करना है, A plus B whole square जो कि बराबर है A square plus two A B plus B square के, ठीक है जी। ये हमने फार्मूला यूज़ किया। अब हमने फार्मूले की वैल्यू पुट की, ये हमारे पास ए की वैल्यू है, ये हमारे पास बी की वैल्यू है, ठीक है। समझाने के लिए मैं लिख देती हूँ। तो ए की वैल्यू हमारे पास एक्स स्क्वायर है, तो हमने ए की जगह पे एक्स स्क्वायर लिखा, तो हमने इस फार्मूले के अंदर इस वैल्यू को पुट कर लिया है। अब टू टू का मल्टीप्लाई करेंगे, x four plus two x square one upon x square plus one upon x four, ठीक है। और इस इक्वल टू बराबर की दूसरी तरफ है थर्टी एट, तो हमने थर्टी एट को मल्टीप्लाई किया थर्टी एट के साथ, तो हमारे पास आंसर आया वन ट्रिपल फोर, ठीक है। अब हमने क्या करना है, इन दोनों वैल्यू को आपस में कैंसिल आउट कर देना है। तो जी हमारे पास क्या बच गया, x four plus one upon x four और is equal to one four four four. ये जो प्लस का टू है हम दूसरी तरफ ले जाएंगे तो माइनस का टू बन जाएगा। तो हमारे पास क्या आंसर आया, वन फोर फोर टू, ठीक है जी। यह है इसका जवाब। आई होप आपको समझ आ गया होगा हमने किस तरीके से सॉल्व किया है। तो स्टूडेंट अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इसको ज़रूर लाइक करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखना, खुश रहना। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।